बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to Sadia Uzair's kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सुपर सुपर क्रिस्पी और बहुत ही फ्लेवरफुल fish nuggets. इनको ट्राई करने के बाद यकीनन आप बड़ी बड़ी फूड चेन्स के नगेट्स बिल्कुल भूल जाएंगे, जिनको खाने के लिए आप बड़ी बड़ी अमाउंट्स भी पे करते होंगे, क्योंकि ये उनसे भी कहीं ज़्यादा फ्लेवरफुल, क्रिस्पी और क्रंची बने हैं। बस रेसिपी को मुकम्मल और स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। और ट्राई करने के बाद कमेंट सेक्शन में अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आपको ये नगेट्स कैसे लगे। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए इसी के साथ रेसिपी का आगाज़ करेंगे। और fish nuggets बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ली है आठ सौ ग्राम बोनलेस फ़िश। तो अब सबसे पहले हम फ़िश की नगेट्स की शेप की कटिंग कर लेंगे। और कटिंग करने से पहले यहाँ पर मैंने फ़िश को हल्का सा फ्रीज़ भी कर लिया है ताकि नगेट्स हम बहुत अच्छी शेप में काट सकें। तो सबसे पहले अब हम फ़िश के इस तरह से स्ट्रिप्स काट लेंगे और अब इन स्ट्रिप्स की इस तरह से नगेट्स की शेप की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने नगेट्स की इस शेप की कटिंग की है, आप चाहें तो इनको स्क्वायर पीसेस में भी काट सकते हैं। और यहाँ पर फ़िश के अनइवन किनारों का भी आप नगेट्स में इस्तेमाल कर सकते हैं, या चाहें तो इन्हें सेव कर लें और बाद में किसी दूसरी रेसिपी में इसका इस्तेमाल कर लें। तो दो से तीन स्टेप्स में हम नगेट्स को तैयार करेंगे। तो सबसे पहले स्टेप में यहाँ पर हम fish nuggets को मैरिनेट करेंगे। तो इसके लिए हम लेंगे एक बड़े साइज़ का बॉल और इसमें डालेंगे एक खाने का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक चाय का चम्मच नमक, आधा चाय का चम्मच दालचीनी का पाउडर, एक चाय का चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, एक खाने का चम्मच लेमन जूस, या इसकी जगह पर आप सिरका भी इसमें शामिल कर सकते हैं। और इसके अलावा इसमें डालेंगे ऑरेंज फूड कलर। यहाँ पर मेरे पास ऑरेंज फूड कलर नहीं है तो इसलिए मैं इसमें येलो फूड कलर और रेड फूड कलर दोनों को मिक्स करके शामिल कर रही हूँ ताकि अच्छा सा ऑरेंज कलर हम डेवलप कर सकें। तो अब इनको कर लेंगे तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें फ़िश शामिल कर देंगे जिसको हमने नगेट्स की शेप में काट लिया है। अब फ़िश को भी मसाले के साथ बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने फ़िश की अच्छे से मिक्सिंग कर ली है और अब इसे हम प्लास्टिक टैप से कवर कर देंगे। कवर करके इसको तीन से चार घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए फ्रिज में रख दें। आप चाहें तो इसको फ्रिज में रखकर ओवरनाइट भी मैरिनेट कर सकते हैं। और अब सेकंड स्टेप में हम इसके लिए तैयार करेंगे BATTER. और ये BATTER आपको तभी तैयार करना है जब आपको फ़िश को फ्राई करना हो, पहले से तैयार करके इस BATTER को नहीं रखेंगे। तो BATTER बनाने के लिए सबसे पहले हम बॉल में डाल लेंगे आधा कप ऑल पर्पस फ्लावर यानी कि मैदा, और इसी के साथ इसमें शामिल करेंगे आधा कप कॉर्नफ्लोर, एक चाय का चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चाय का चम्मच बेकिंग पाउडर और एक चिकन क्यूब को इस तरह से क्रश करके शामिल करेंगे।
आधा चाय का चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चाय का चम्मच नमक, एक खाने का चम्मच लेमन जूस। आप चाहें तो इसकी जगह पर सिरका भी इसमें शामिल कर सकते हैं। तो अब पहले इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम बैटर को बनाने के लिए दूध का इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर हम रिक्वायरमेंट के मुताबिक इसमें थोड़ा थोड़ा करके दूध ऐड करते जाएंगे और एक पतला सा बैटर तैयार कर लेंगे। नगेट्स को अच्छा सा कलर देने के लिए हम मिक्सिंग के दौरान ही इसमें थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर शामिल करेंगे। अब यहाँ पर मेरे पास ऑरेंज फूड कलर नहीं है, तो इसलिए ऑरेंज कलर को डेवलप करने के लिए यहाँ पर मैं इसमें थोड़ा सा येलो फूड कलर और थोड़ा सा रेड फूड कलर ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए बैटर का इस तरह का कलर हमें चाहिए। और इसके अलावा यहाँ पर आप बैटर की थिकनेस भी चेक करें, हमें इतना पतला बैटर तैयार करना है। तो यहाँ पर फ़िश भी हमारी मैरिनेट हो गई है और तीन से चार घंटे के लिए यहाँ पर मैंने इसको मैरिनेट किया है। तो अब हम fish nuggets पर कोटिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक ट्रे में सिंपल प्लेन मैदा लिया है। तो अब सबसे पहले हम fish nuggets को इसमें अच्छे से कोट कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ़िश के ऊपर चारों तरफ से मैदे की बहुत ही अच्छे से कोटिंग हो गई है। और सेकंड कोटिंग करेंगे इसके ऊपर हम बैटर की, जो हमने अभी तैयार किया था। तो ये देखें बैटर की अच्छे से कोटिंग कर लेने के बाद अब हम इसके ऊपर लगाएंगे ब्रेड क्रम्स। तो अब इसके ऊपर हम अच्छे से ब्रेड क्रम्स की कोटिंग कर देंगे। हाथ से इस तरह से दबा दबा कर अच्छे से ब्रेड क्रम्स की कोटिंग करेंगे। तो यहाँ पर fish nuggets ready है फ्राई होने के लिए। तो सेम इसी तरतीब को फॉलो करते हुए आप सारे fish nuggets पर इन तीनों चीज़ों की कोटिंग कर लें। और यहाँ पर मैंने ऑयल को भी मीडियम फ्लेम पर अच्छे से गर्म कर लिया है, लेकिन ऑयल बहुत तेज़ गर्म नहीं होना चाहिए क्योंकि हमें फ़िश को भी अच्छे से पकाना है। तो नगेट्स को हम मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे जब तक कि ये अच्छे से क्रिस्पी भी हो जाएं और इनके ऊपर एक अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर भी आ जाए। तो ये देखिए नगेट्स के ऊपर कितना अच्छा सा कलर आ गया है। इसी तरह का कलर हमें चाहिए। तो अब इनको हम ऑयल में से निकाल लेंगे। तो लीजिए यहाँ पर हमारे गर्मा गर्म क्रिस्पी और क्रंची और फ्लेवरफुल fish nuggets अब सर्विंग के लिए बिल्कुल रेडी हैं। बहुत ही टेस्टी नगेट्स बने हैं। यहाँ पर मैं इसको सर्व कर रही हूँ चीज़ सॉस के साथ।
तो अगर आप इन नगेट्स के साथ ये चीज़ सॉस भी ट्राई करना चाहते हैं तो इसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। Shawarma सैंडविच वाली वीडियो में मैंने आपको ये चीज़ सॉस बनाना सिखाई थी, तो उसकी वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। या इसके अलावा आप इसको अपनी पसंद की किसी भी सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं, टोमेटो केचप हो या चिली गार्लिक सॉस। तो उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। इसी के साथ ही अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।